डियर स्टूडेंट्स, आज हम केमिस्ट्री में एक नया यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो आप यहाँ देख रहे हो Carbohydrate है। Carbohydrate के बारे में बात करें तो Carbohydrate प्रकृति में पाए जाने वाले काफ़ी महत्वपूर्ण यौगिक हैं। काफ़ी सारे यौगिकों के बारे में आप जो Carbohydrate हैं उनके बारे में जानते भी हैं, जैसे ग्लूकोज है, <clears throat> sucrose है, सेलुलोज और स्टार्च हैं। ग्लूकोज की बात करें तो ग्लूकोज का formula C six H twelve O six है, सुक्रोज का C twelve H twenty two O eleven है। इसके अलावा सेलुलोज और स्टार्च के बारे में बात करें तो C six H ten O five का होल एन, ये इनके कुछ फॉर्मूले होते हैं। इन सब में हम देखते हैं कि जितने भी Carbohydrate हैं उनमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तत्व उपस्थित होते हैं। Carbohydrate में अणुओं में हम बात करें तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात जल के अनुपात के इक्वल टू रेशियो वन होने के कारण प्रारंभिक रूप में इन्हें कार्बन के हाइड्रेट कहा गया था। फलस्वरूप इनका नाम Carbohydrate दिया गया। इनके सामान्य सूत्र की बात करें तो C X H two O का होल वाई होता है, परंतु ऐसे बहुत से यौगिक भी ज्ञात हैं जो कार्बन के हाइड्रेट हैं, अर्थात इनमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात तो टू रेशियो वन है, परंतु वे Carbohydrate नहीं है। जैसे एल्डिहाइड है, एसिटिक एसिड है, इसके अलावा लैक्टिक एसिड है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इनकी डेफिनेशन क्या होती है। These are polyhydroxy aldehyde और कीटोन्स और substances which generally give these on hydrolysis and contain at least one chiral carbon. तो देखो डेफिनेशन की हम बात कर रहे हैं तो डेफिनेशन ये कह रही है कि ये या तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन है, या ये हाइड्रोलाइसिस पर पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और कीटोन हमें देते हैं और जिनमें कम से कम एक किरेल कार्बन होता है। These are hydrates of carbon, ये कार्बन के हाइड्रेट्स होते हैं। जैसा हमने कहा था कि इनमें जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो है वो टू रेशियो वन होने के कारण <clears throat> इन्हें ये नाम प्रारंभिक तौर पर दिया गया था। जनरल फॉर्मूला की हम बात करें तो सी एक्स एच टू ओ का होल वाई होता है। कुछ इनके एक्सेप्शन हैं जिनके बारे में भी हमने बात की थी।
कि फॉर्मेल्डिहाइड है H C H O acetic acid है C H three C O H इसके अलावा लैक्टिक एसिड है C three H six O three. ये उस फॉर्मूला को तो फॉलो करते हैं बट Carbohydrate नहीं है। बात करें हम रेमनोज की C six H twelve O five इसके अलावा deoxyribose C five H ten O four ये फॉर्मूला को फॉलो नहीं करते हैं, फिर भी Carbohydrate है। तो इस प्रकार केवल इस फॉर्मूले को ही अपन हंड्रेड परसेंट सही नहीं मान सकते। अब हम बात करते हैं इनके क्लासिफिकेशन की, कि जो Carbohydrate का क्लासिफिकेशन है या जो वर्गीकरण है उसकी बात करें तो हम Carbohydrate को तीन तरीके से क्लासिफाई करेंगे। सबसे पहले based on their behaviour towards hydrolysis. तो इस बेसिस पे हम जब Carbohydrate का वर्गीकरण करते हैं तो Carbohydrate को हम थ्री कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट मोनोसेकेराइड है, सेकंड ओलिगोसेकेराइड है और थर्ड पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड की बात करें तो इनका सामान्य सूत्र C N H two N O N होता है। इसके कुछ अपवाद भी होते हैं। यहाँ एन की हम बात करें तो एन टू टू टेन हो सकता है और इनके जल अपघटन पर निम्नतम निम्नतर Carbohydrate प्राप्त नहीं होते हैं या इनका जल अपघटन नहीं होता है, यूं कह सकते हैं। जैसे एल्डोज है, कीटोज है, ये हमारे पास क्या है, मोनोसेकेराइड। बात करें हम ओलिगोसेकेराइड की, on hydrolysis yield two to nine units of monosaccharide. या यूं कहें वे Carbohydrate जो जल अपघटन पर दो से नौ मोनोसेकेराइड इकाइयां दे सकते हैं वो क्या कहलाते हैं, ओलिगोसेकेराइड कहलाते हैं। कुछ बुक्स में आपको टू टू टेन भी मिल सकता है। ये जल अपघटन से प्राप्त मोनोसेकेराइड इकाइयां समान भी हो सकती हैं और भिन्न भी हो सकती हैं। और जल अपघटन पर प्राप्त दो, तीन, चार मोनोसेकेराइड इकाइयों के आधार पर इन्हें क्रमशः है डाइसेकेराइड, ट्राइसेकेराइड, टेट्रासेकेराइड आदि नाम दिए जाते हैं। जैसे हमने लिखा है डाइसेकेराइड, तो डाइसेकेराइड जो हैं वो जल अपघटन पर दो मोनोसेकेराइड इकाइयां देती हैं। इनका सूत्र जो है वो C twelve H twenty two O eleven होता है। जैसे हम बात करें माल्टोज है, सुक्रोज है, लैक्टोज है, ये सब के सब क्या है, डाइसेकेराइड। नेक्स्ट हम बात करें ट्राइसेकेराइड, ये जल अपघटन पर तीन मोनोसेकेराइड इकाइयां देते हैं। इनका सामान्य सूत्र C eighteen H thirty two O sixteen है। उदाहरण की बात करें तो रेफिनोज इसका क्या है, उदाहरण है। इसी प्रकार हम बात करें ट्राइसेकेराइड की, तो ये जल अपघटन पर तीन मोनोसेकेराइड इकाइयां देते हैं। इनका सामान्य सूत्र C eighteen H thirty two O sixteen होता है और इसके बारे में हमने बात की, इनका उदाहरण रेफिनोज है। इसी प्रकार टेट्रासेकेराइड की बात कर रहे हैं, ये जल अपघटन पर चार मोनोसेकेराइड इकाइयां देते हैं, जैसे स्टेकियोज। सामान्य सूत्र C twenty four H forty two O twenty one होता है। इसी प्रकार ओलिगोसेकेराइड और आगे चलते रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करें बिहेवियर के बेसिस पे तो पॉलीसेकेराइड आते हैं। थर्ड नंबर के जो कार्ब Carbohydrate हैं वो पॉलीसेकेराइड होते हैं। तो इनके बारे में हम बात करें, ये जल अपघटन पर नॉर्मली बड़ी संख्या में मोनोसेकेराइड इकाइयां देते हैं। इनका जो सामान्य सूत्र होता है वो C six H ten O five का होल एन होता है। जैसे हम बात करें स्टार्च हैं, सेलुलोज हैं, एमाइलोज हैं, एमाइलोपेक्टिन है, ये सब इनके क्या हैं, उदाहरण हैं। अब बात आती है कि जो मोनोसे जो पॉलीसेकेराइड जल अपघटन पर एक समान मोनोसेकेराइड दे, इकाइयां देते हैं उन्हें हम होमोपोलो होमोपॉलीसेकेराइड कहते हैं, और जो भिन्न भिन्न मोनोसेकेराइड इकाइयां देते हैं उन्हें हम हेटेरोपॉलीसेकेराइड या विषम पॉलीसेकेराइड कहते हैं। इस कैटेगरी में हम देखते हैं कि स्टार्च और सेलुलोज हैं वो समपॉलीसेकेराइड के उदाहरण। अब बात करते हैं next classification based on taste, या टेस्ट के बेसिस पे हम जब इनका वर्गीकरण करते हैं तो देखिए carbohydrate unit carbohydrates with sweet taste are called sugars while those without a sweet taste are called non sugars. It may be noted that all mono and oligosaccharide are sugars while polysaccharide are non-sugar. या यूं कहें कि शर्कराएं जो हैं या शुगर्स हैं वे Carbohydrate जो स्वाद में मीठे होते हैं, ये जल में विलेय होते हैं और क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ होते हैं, इनको हम शुगर्स कहते हैं। इसके जो उदाहरण हैं, हमने कहा कि आल मोनो एंड ओलिगोसेकेराइड, तो इस बेसिस पे हम बात करें ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, लैक्टोज है, सुक्रोज है, ये सब के सब क्या है, शुगर के एग्जाम्पल्स हैं।
नॉन शुगर की बात करें तो जो Carbohydrate स्वादहीन होते हैं, जल में अविलेय होते हैं या बहुत कम विलेय होते हैं और एक्रिस्टलीय होते हैं। इस कैटेगरी में हमने कहा कि पोलिगोसेकेराइड, तो पोलिगोसेकेराइड के बारे में हमने बात की कि स्टार्च हैं, सेलुलोज हैं, ये सब क्या है, पोलिगोसेकेराइड हैं। तो इस प्रकार हमने टेस्ट के बेसिस पे इनको टू कैटेगरी में डिवाइड किया। थर्ड हम इनका जो क्लासिफिकेशन कर रहे हैं वो रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स में कर रहे हैं। तो रिड्यूसिंग शुगर्स जो होती हैं वो टोलेंस रिएजेंट, फेलिंग रिएजेंट उनको क्या करती हैं, रिड्यूस करती हैं। इनमें हमें पता है कि ये सब करने के लिए क्या होना चाहिए, फ्री सी एच ओ ग्रुप होना चाहिए। तो इस बेसिस पे हम देखते हैं कि ग्लूकोज है, माल्टोज है, लैक्टोज है, ये सब क्या है, रिड्यूसिंग शुगर। और जो नॉन रिड्यूसिंग शुगर हैं वो non reduced these reagent, these reagent मतलब टोलेंस रिएजेंट, फेलिंग रिएजेंट आदि, इनमें free C H O group नहीं होता है। तो जो फ्रक्टोज है हमारा, जो सुक्रोज है, वो सब के सब क्या है, नॉन रिड्यूसिंग शुगर के एग्जाम्पल्स हैं। अब हम बात करें कि इनका जो नोमेनक्लेचर है या नामकरण की बात है, तो सरल Carbohydrate के नाम के अंत में ओज लगता है। शर्कराएं जिनमें एल्डिहाइड समूह होता है उनको एल्डोज कहते हैं तथा जिनमें कीटोनिक समूह होता है उन्हें कीटोज कहते हैं। अब जो यौगिक है उसमें उपस्थित कार्बन परमाणुओं की संख्या को ग्रीक पूर्व लग्न के द्वारा शब्द जो ओज शब्द था उससे पहले प्रदर्शित किया जाता है। जैसे एल्डो एल्डोहेक्टोज एल्डोहेक्सोज की बात करें तो ये छह कार्बन वाला Carbohydrate है जिसमें एल्डिहाइड समूह उपस्थित है। इसी प्रकार हम कीटोहेक्सोज की बात करें तो ये छह कार्बन वाला Carbohydrate है जिसमें कीटोनिक समूह है। इसी प्रकार एल्डोपेंटोज, कीटोपेंटोज में पांच कार्बन परमाणु उपस्थित होंगे। तो इस प्रकार आज हमने Carbohydrate की डेफिनेशन के बारे में बात की, इनका क्लासिफिकेशन देखा और इनको नोमेनक्लेचर इनका कैसे करते हैं इस बारे में कुछ बेसिक स्टडी की। आज की क्लास में इतना ही। Thank you.